हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Israfil study में। आज के इस वीडियो में हम सोने का दाम मूल्य निकालना सीखेंगे एक शानदार तरीका से। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि कभी ना कभी हमें सोना खरीदने का ज़रूरत पड़ सकता है। तो यदि हमें उस समय में सोना का मूल्य निकालना नहीं आता है तो फिर हम ठगी का शिकार हो सकते हैं, दुकानदार हमें ठग सकता है। तो इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, जिससे कि आप अच्छे तरीके से समझ सके। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ एक क्वेश्चन लिया है। क्वेश्चन है, एक तोला सोने का मूल्य पचास हजार रुपया है। तो यहाँ देखिए, एक तोला सोने का मूल्य पचास हजार रुपया है, ये हमने एग्जाम्पल के तौर पर लिया है। तो यहाँ क्या है, एक तोला। तो एक तोला को दोस्तों हम देहाती भाषा में कहते हैं एक भर, भर कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ एक तोला सोने का मूल्य है पचास हजार रुपया। तो आठ ग्राम और पाँच मिलीग्राम का मूल्य निकाले। तो हमें यहाँ से आठ ग्राम और पाँच मिलीग्राम सोने का मूल्य निकालना है। तो देखिए इसका हल हम यहाँ हल में लिख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में दिया है कि एक तोला सोना का मूल्य है पचास हजार रुपया। तो लिख लेते हैं दोस्तों, एक तोला, एक तोला का मूल्य कितना है दोस्तों, दाम पचास हजार रुपया। तो यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ ध्यान दीजिए, हमें दाम निकालना है, मूल्य निकालना है आठ ग्राम और पाँच मिलीग्राम का, लेकिन यहाँ क्या है, तोला में है। तो दोस्तों आपको पता होगा कि एक तोला बराबर कितना होता है, दस ग्राम। तो यहाँ जो ये एक तोला है ना, इसे हम ग्राम में बदलेंगे, क्योंकि हमें ग्राम और मिलीग्राम में मूल्य चाहिए, इसीलिए। तो यहाँ एक तोला है, एक तोला बराबर दोस्तों होता है दस ग्राम। तो यहाँ लिखेंगे हम दस ग्राम, ठीक है। तो दस ग्राम बराबर हमें मूल्य दिया है पचास हजार रुपये। तो इस प्रकार लिख लेंगे। अब देखिए ये कितना ग्राम का मूल्य है, दस ग्राम का मूल्य है, लेकिन हमें आठ ग्राम का मूल्य निकालना है। तो पहले दोस्तों हम एक ग्राम का मूल्य निकालेंगे। तो एक ग्राम का दाम निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे एक ग्राम, ठीक है, और बराबर में लिखेंगे पचास हजार।
अब ध्यान दीजिए, यहाँ जो ये दस है ना, इसे हम बराबर की इस साइड भेज देंगे तो ये भाग में चला जाएगा, यानी हमारा ग्रा, एक ग्राम का मूल्य निकल कर आ जाएगा। तो जीरो से जीरो हम काट सकते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार। तो दोस्तों एक ग्राम सोने का मूल्य हो गया पाँच हज़ार। लिख लेते हैं एक ग्राम का मूल्य है पाँच हज़ार रुपया, ठीक है। तो दोस्तों एक ग्राम का हमने मूल्य निकाल लिया, लेकिन हमें कितना का निकालना है, आठ ग्राम का। तो अब हम यहाँ क्या करेंगे, आठ ग्राम का दाम निकालने के लिए दोनों तरफ हम आठ से गुना कर देंगे। यहाँ एक ग्राम है, एक ग्राम का पाँच हज़ार रुपया है, तो आठ ग्राम का निकालने के लिए हम इसमें गुना कर देंगे तो आठ ग्राम का मूल्य निकल कर आ जाएगा। तो यहाँ लिख लेते हैं आठ गुने एक ग्राम, ठीक है। और बराबर में भी हम आठ से इस पाँच हज़ार में गुना कर देंगे, तो इधर दोस्तों हो जाएगा आठ ग्राम, ठीक है। और बराबर में आठ पंचे चालीस, तो चालीस हो गया और ये तीन जीरो कितना हो गया दोस्तों, टोटल हमारा चालीस हजार रुपया। तो यहाँ देखिए आठ ग्राम का मूल्य निकल कर आ गया चालीस हजार रुपया। तो इस प्रकार हम तोला से ग्राम का मूल्य निकालेंगे। आपको ये ध्यान रखना है कि एक तोला में दस ग्राम होता है, ठीक है। तो हमने आठ ग्राम का निकाल लिया, अब हम पाँच मिलीग्राम का दाम निकालेंगे। तो यहाँ लिख लेते हैं दोस्तों कि हमें पाँच मिलीग्राम का दाम निकालना है, तो हमें इसका दाम पता नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ ध्यान दीजिए, पाँच मिलीग्राम है, तो पाँच मिलीग्राम का दाम निकालने के लिए पहले दोस्तों हम क्या करेंगे कि एक ग्राम का दाम लिखेंगे। तो यहाँ हमने एक ग्राम का दाम निकाल रखा है, कितना है, पाँच हज़ार। तो यहाँ लिख लेते हैं कि एक ग्राम सोने का मूल्य है पाँच हज़ार, ठीक है, पाँच हज़ार रुपया है एक ग्राम सोने का। तो हमें पाँच मिलीग्राम का निकालना है, लेकिन यहाँ क्या है, एक ग्राम है, तो हम इस एक ग्राम को पहले मिलीग्राम में बदलेंगे। तो दोस्तों एक ग्राम मिलीग्राम में होता है एक हज़ार मिलीग्राम के बराबर, ठीक है। एक हज़ार मिलीग्राम एक ग्राम होता है। तो यहाँ हमें एक हज़ार मिलीग्राम का मूल्य दिया है पाँच हज़ार रुपया, ठीक है। तो यहाँ अब हम पहले एक मिलीग्राम का मूल्य निकालेंगे, तो लिखेंगे एक मिलीग्राम बराबर पाँच हजार और यहाँ जो एक हज़ार है इसे हम बराबर की साइड भाग में भेज देंगे, तो ये हमारा एक मिलीग्राम का मूल्य निकल कर आ जाएगा। तो तीन जीरो से तीन जीरो कट गया, तो कितना बाकी हो गया पाँच। ठीक है, यानी एक मिलीग्राम का मूल्य होगा पाँच रुपया। और हमें कितना का निकालना है दोस्तों, पाँच मिलीग्राम का। तो अब हम क्या करेंगे, इसके दोनों तरफ पाँच से गुना कर देंगे। तो इधर पाँच से गुना करेंगे तो पाँच ग्राम, और इधर भी गुना करेंगे पाँच से, पाँच में तो क्या होगा पच्चीस। तो दोस्तों अब हम यहाँ लिख सकते हैं कि पाँच मिलीग्राम का मूल्य होगा पाँच पच्चीस रुपया। ठीक है, तो ये जो है दोस्तों हमारा पाँच मिलीग्राम का मूल्य निकल कर आ गया। मिलीग्राम का मूल्य निकालने के लिए पहले हम क्या करेंगे, ग्राम को मिलीग्राम में बदलेंगे। एक ग्राम में एक हज़ार मिलीग्राम होता है। ठीक है, तो हमने यहाँ आठ ग्राम और पाँच मिलीग्राम का मूल्य निकाल लिया है। अब क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे। तो यहाँ लिख लेते हैं कि आठ ग्राम का मूल्य है चालीस हजार, ठीक है, और पाँच मिलीग्राम का मूल्य है पच्चीस रुपया। तो इसे जोड़ेंगे तो ये होगा दोस्तों पाँच दो जीरो जीरो चार, यानी चालीस हजार पच्चीस रुपया। तो दोस्तों इस प्रकार हम सोने का मूल्य दाम निकालते हैं बहुत ही शानदार तरीका से। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।